तो दोस्तों ये रही हमारे पास यहाँ पे moto g34 5G और moto g54 5G और आज की इस वीडियो में हम जो है इन दोनों फोनों को कंपेयर करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि इन दोनों फोनों में से बेटर फोन कौन सा है। तो सबसे पहले कंपेयर करते हैं कि हमें दोनों के बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। स्मार्टफोन तो हमें दोनों के साथ ही मिलता है, साथ में सिम इजेक्टर टूल भी हमें दोनों के साथ मिलता है। और डाटा केबल की बात करें दोनों के साथ हमें यहाँ पे USB to type C data cable मिलती है, वहीं एडाप्टर भी हमें दोनों के साथ ही मिलता है। जहाँ पे moto g34 5G के साथ आपको ट्वेंटी वोल्ट का एडाप्टर मिलता है, वहीं moto g54 5G के साथ आपको थर्टी थ्री वोल्ट का एडाप्टर मिलता है। वहीं अगर कवर की बात करें तो आपको moto g34 5G के साथ कोई भी कवर नहीं मिलता, पर moto g54 5G के साथ आपको एक ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन केस मिल जाता है। सो अब बात करते हैं इनके वेरिएंट्स और उनके Pricing की। तो यहाँ पे आपको moto g34 5G के अंदर टोटल दो वेरिएंट मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला variant four G B RAM one twenty eight G B storage के साथ आता है, जो आपको लगभग ग्यारह हज़ार का पड़ता है। और जो दूसरा वेरिएंट है वो eight G B RAM one twenty eight G B storage के साथ आता है, जो लगभग आपको बारह हज़ार का पड़ता है। वहीं moto g54 5G के अंदर भी आपको टोटल दो वेरिएंट मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला variant eight G B RAM one twenty eight G B storage के साथ आता है, जो लगभग आपको चौदह हज़ार का पड़ता है। वहीं इसका दूसरा वेरिएंट है वो twelve G B RAM two fifty six G B storage के साथ आता है, जो लगभग आपको सोलह हज़ार का पड़ता है। तो अब इनके Specification को कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। तो आपको moto g34 5G के अंदर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर मिल जाता है, जो 6 नैनोमीटर पे बेस है। वहीं moto g54 5G के अंदर आपको MediaTek Dimensity 7020 processor मिल जाता है और ये भी 6 नैनोमीटर पे ही बेस्ड है। और अगर बात करें स्टोरेज की, तो दोनों ही फोनों के अंदर आपको UFS 2.2 की स्टोरेज मिल जाती है। और अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर मोटोरोला का माई यूएक्स मिल जाता है, जो एंड्रॉइड वर्जन 14 पे बेस्ड है। वहीं moto g54 5G के अंदर भी आपको मोटोरोला का माई यूएक्स मिलता है, पर यहाँ पे ये एंड्रॉइड वर्जन 13 पे बेस्ड है। और साथ साथ दोनों ही फोनों के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर भी मिलते हैं। सो आप कंपेयर करते हैं दोनों की Display को, तो दोनों के अंदर आपको आईपीएस एलसीडी Display मिलती है। दोनों की Display का साइज भी यहाँ पे 6.5 इंच का है। वहीं अगर Display की रेजोल्यूशन की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर सिर्फ एच डी प्लस Display मिलती है, पर moto g54 5G के अंदर आपको फुल एच डी प्लस Display मिलती है। और दोनों ही फोनों के Display का एस्पेक्ट रेशियो भी आपको यहाँ पे ट्वेंटी टू नाइन ही मिलता है। और अगर Display की प्रोटेक्शन की बात करें तो दोनों ही फोनों में आपको पांडा ग्लास प्रोटेक्शन मिल जाती है
और दोनों ही फ़ोनों में आपको पंच होल Display मिलती है।
और अगर बात करें ब्राइटनेस की, तो आपको moto g34 5G के अंदर 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। वहीं moto g54 5G के अंदर आपको 560 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। तो यहाँ पे ज्यादा ब्राइट Display moto g54 5G की है। और बाकी रिफ्रेश रेट तो दोनों के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का मिलता है। सो अब बात करते हैं दोनों फोनों की Design की, तो यहाँ पे आपको moto g34 5G के बैक साइड पे वीगन लेदर मिलता है, जो काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। वहीं moto g54 5G के अंदर आपको नॉर्मल प्लास्टिक बैक ही मिलती है। और अगर इनके फ्रेम की बात करें तो दोनों के अंदर आपको नॉर्मल प्लास्टिक का ही फ्रेम मिलता है। और यहाँ पे अगर वेट की बात करें तो moto g34 5G के अंदर आपको 180 ग्राम का वेट मिलता है। वहीं moto g54 5G के अंदर आपको 192 ग्राम का वेट मिलता है। और अगर दोनों ही फोनों के नीचे वाले साइड देखें तो आपको दोनों ही फोनों के अंदर 3.5 mm का हेडफोन जैक मिल जाता है।
एक माइक मिल जाता है, एक टाइप सी पोर्ट और एक सिंगल स्पीकर भी मिल जाता है। वहीं अगर दोनों ही फोनों की ऊपर वाली साइड देखें तो दोनों ही फोनों में आपको एक सेकेंडरी माइक और डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। और अगर राइट साइड पे देखें तो दोनों ही फोनों में आपको वॉल्यूम रॉकर्स और एक पावर बटन मिल जाता है। और यहाँ पे अगर लेफ्ट साइड पे देखें तो दोनों ही फोनों में आपको यहाँ पे सिम ट्रे का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर सिम ट्रे की बात करें तो दोनों ही फोनों के अंदर आपको एक हाइब्रिड सिम ट्रे मिलती है, जिसके अंदर आप डुअल सिम यूज़ कर सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। आप तीनों चीज़ों को एक साथ इसके अंदर यूज़ नहीं कर सकते। और अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें दोनों ही फोनों में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है जो इनके पावर बटन के ऊपर ही है। और बाकी आईपी रेटिंग की बात करें तो दोनों ही फोनों के अंदर आपको IP52 की रेटिंग मिलती है। सो आप बात करते हैं दोनों फोनों के कैमराज की, तो दोनों ही फोनों के बैक साइड पे आपको यहाँ पे डुअल Camera सेटअप मिलता है। साथ में दोनों ही फोनों का प्राइमरी Camera भी यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का है। और अगर बात करें सेकेंडरी Camera की तो यहाँ पे आपको moto g34 5g के अंदर 2 मेगापिक्सल का मैक्रो Camera मिलता है। वहीं moto g54 5g के अंदर आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड Camera मिलता है। और दोनों ही फोनों के बैक साइड पे आपको एक सिंगल फ्लैश भी मिल जाती है। और अगर इनके बैक Camera की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप यहाँ moto g34 5g के साथ full HD video 30 frames per second पे मैक्सिमम रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं moto g54 5g के साथ आप maximum full HD video record कर सकते हो 60 फ्रेम्स पर सेकंड पर। अगर फ्रंट Camera की बात करें तो दोनों ही फोनों में आपको सिंगल फ्रंट Camera मिलता है, जिसमें दोनों ही फोनों का फ्रंट Camera यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का है। और अगर फ्रंट Camera की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों ही फोनों के फ्रंट Camera से आप maximum full HD video 30 frames per second पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर इन दोनों फोनों के Camera ऐप के फीचर्स को कंपेयर करें, दोनों ही फोनों में आपको एग्जैक्ट सेम फीचर्स मिल जाते हैं। दोनों ही फोनों के अंदर आपको slomo, portrait, promo, panorama, time lapse, sport colour और डुअल कैप्चर जैसे फीचर्स दोनों में ही मिल जाते हैं। और इन दोनों फोनों की बैटरीज को कंपेयर करें तो यहाँ पे आपको moto g34 5g के अंदर 5000 mAh की Battery मिलती है। वहीं moto g54 5g के अंदर आपको 6000 mAh की Battery मिलती है, जिसमें यहाँ पे moto g34 5g सिर्फ 18 वोल्ट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। वहीं moto g54 5g यहाँ पे 30 वोल्ट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। मतलब इसके अंदर आपको बड़ी Battery भी मिल रही है, साथ में ये जल्दी भी चार्ज हो जाएगी। वहीं अगर बात करें इन दोनों फोनों के Network एंड Connectivity की, तो यहाँ पे आपको moto g34 5g के अंदर 13 5G बैंड्स मिलते हैं। वहीं moto g54 5g के अंदर आपको 14 5G बैंड मिलते हैं। और दोनों ही फोन यहाँ पे डुअल 4G VoLTE सपोर्ट करते हैं। और वाईफाई की बात करें, दोनों ही फोनों के अंदर आपको 5 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई मिलता है। और अगर ब्लूटूथ की बात करें तो आपको moto g34 5g के अंदर वर्जन 5.1 का ब्लूटूथ मिल जाता है। वहीं moto g54 5g के अंदर आपको वर्जन 5.3 का ब्लूटूथ मिल जाता है। तो यार अभी मैंने इन दोनों फोनों काफी अच्छे से यहाँ पे कंपेयर कर दिया है। सो अब आते हैं फाइनल रिजल्ट पे कि इन दोनों फोनों में से आपको यहाँ पे कौन सा फोन लेना चाहिए। तो अगर आप इन दोनों फोनों में से कोई एक फोन यहाँ पे चूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे moto g34 5g ही चूज करना चाहिए, क्योंकि इस फोन के अंदर आपको कम प्राइस में लगभग moto g54 5g के बराबर की स्पेसिफिकेशन मिल रही है। बस आपको यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा इसकी Battery और इसके Display में, क्योंकि इसके अंदर आपको सिर्फ 18 वोल्ट फास्ट चार्जिंग मिल रही है और सिर्फ एच डी प्लस Display ही मिल रही है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे प्राइस का कोई भी इशू नहीं है और आपको सब कुछ यहाँ पे बेस्ट ही चाहिए तो आपको moto g54 5g ही चूज करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर आपको एक तो फुल एच डी प्लस Display मिल रही है, साथ में सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी Battery मिल रही है और थर्टी वोट फास्ट चार्जिंग मिल रही है, मतलब कि ये फ़ोन ज़्यादा लंबा भी चलेगा और ज़्यादा जल्दी भी चार्ज हो जाएगा। सो अब मुझे लगता है कि आपके यहाँ कंफ्यूजन दूर हो गई होगी और आप इन दोनों फ़ोन में से अपने हिसाब से बेस्ट फ़ोन चूज़ कर पाएंगे। तो मुझे नीचे कमेंट में बताइए कि आपने कौन सा फ़ोन चूज़ किया है। तो दोस्तों फिर बस आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.